समाज में ट्रांसजेंडर के लिए परेशानियाँ कुछ ज़्यादा ही है और ऐसे समाज में जहाँ ट्रांसजेंडरों को सिर्फ़ सिग्नलों पर भीख मांगते और किन्नरों की शक्ल में या फिर शादियों में नाचते हुए छवि में देखा जाता है। लेकिन ट्रांसजेंडर डॉक्टर अक्सा शेख समाज के लिए मिसाल है। दिल्ली के Hamdard institute of medical science and research में एसोसिएट प्रोफेसर के पद पर कार्यरत अक्सा शेख न सिर्फ़ एक डॉक्टर और प्रोफेसर है, बल्कि H I M S R vaccination centre की नोडल ऑफिसर भी है। बदलाव और बेहतर समाज की सोच रखने वाली इस ट्रांसजेंडर का यहाँ तक का सफ़र कुछ आसान नहीं था। अक्सा शेख 38 साल की है और हर बीते साल काफ़ी मुश्किल से गुजरा है। उनका मानना है कि जब आप कई बैरियर पार कर लेते हैं तो हिम्मत आ ही जाती है। अक्सा मुंबई में जन्मी और वहीं उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी की। पढ़ाई में शुरू से अच्छी थी, जिस वजह से अच्छे मेडिकल कॉलेज में एडमिशन मिला और मेडिकल की डिग्री हासिल की। वो अपनी पहचान को लेकर परेशान रहती थी। मेडिकल के तीसरे साल में जाकर अपनी पहचान को लेकर समझा और निर्णय लिया और ट्रांसजेंडर के रूप में सामने आई। उनके परिवार के लिए ये एक्सेप्ट करना बेहद मुश्किल था, लेकिन धीरे धीरे परिवार ने ये चीज़ एक्सेप्ट कर ली और अब ये दिल्ली में अपनी माँ के साथ रहती हैं। मुंबई से निकलकर ट्रांसजेंडर के रूप में खुल के जीने के साथ साथ नया सफ़र अक्सा ने दिल्ली आकर शुरू किया। साल 2013 में Hamdard institute of medical science and research में आकर मेडिकल फ़ील्ड में काम किया और बीते कोरोना काल में अक्सा कोरोना से संक्रमित भी हुई। कई बार गिरने और उठने के सफ़र में वो आज एक मिसाल बनी हुई है। मेडिकल प्रोफेशनल के साथ ही वो ट्रांसजेंडर्स के लिए काम भी करती हैं। सरकार और समाज से ट्रांसजेंडर के प्रति वो अच्छी भावना रखने की उम्मीद करती है। अक्सा का कहना है कि खुलकर नहीं जी पाती थी तो बस पढ़ाई पर फोकस था। पोस्ट ट्रांजिशन से खुश हूँ, खुशी के साथ जी रही हूँ। शुरू में फैमिली के लिए बहुत मुश्किल था। जब स्टूडेंट और कुलीग को बताया तो एक दिन में एक्सेप्टेंस नहीं आया, लेकिन अब सब प्यार करते हैं। दिल्ली के Hamdard institute of medical science and research में एसोसिएट प्रोफेसर के पद पर कार्यरत अक्सा शेख न सिर्फ़ एक डॉक्टर और प्रोफेसर है, बल्कि H I M S R vaccination centre की नोडल ऑफिसर भी है। ट्रांसजेंडर डॉक्टर अक्सा शेख समाज के लिए मिसाल है। तो अक्सा की इस हिम्मत को हमारा सलाम है। Bureau report, Real Flavour News.